आज की इस video में हम आप सभी को बिल्कुल लाइव प्रूफ के साथ दिखाएंगे कि board exam की Copy kaise check hoti hai, एग्जामिनर आपके Copy में क्या देखकर नंबर देते हैं और क्या देखकर नंबर काट लेते हैं, और कभी-कभी तो स्टूडेंट को फेल भी कर देते हैं। तो यहाँ पे हम आप सभी को लाइव प्रूफ दिखा रहे हैं कि कैसे board exam की Copy check करते हैं और क्या देखकर ज़्यादा नंबर देते हैं, क्या देखकर कम नंबर देते हैं। अगर आप लोग board exam की Copy में पैसे रखे हैं तो आपको नंबर मिल रहे हैं कि नहीं, अगर मिल रहे हैं तो कितना मिल रहे हैं, सब कुछ आप सभी को दिखाने वाले हैं। ध्यान से video को देखिए और समझने की कोशिश कीजिए। एग्जामिनर जब भी Copy check करते हैं तो मात्र तीन चीज देखकर नंबर देते हैं। जी हाँ, मात्र तीन चीज वो देखते हैं और नंबर देते हैं। अगर आप लोग board exam की Copy में ये तीन चीज किए हो तो आपको फुल मार्क देंगे, आपका नंबर बिल्कुल भी कट नहीं होंगे। बट आपको ये तीन चीज Copy में करना है। फर्स्ट, आपको अपनी Copy में ज़्यादा काट पीट आई मीन काट कूट बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आपका हैंडराइटिंग खराब है तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करना है वन से तीन पेज तक साफ साफ लिखने की। जी हाँ, Copy की शुरुआती पेज वन से तीन पेज तक आपको साफ साफ लिखने की कोशिश करना है, चाहे आपका हैंडराइटिंग खराब ही क्यों ना हो। कुछ इस तरीके से लिखना है। इस बंदे की उतना भी हैंडराइटिंग अच्छा नहीं है, बट इन्होंने साफ साफ लिखा है तो देखने में अच्छा लग रहा है, एग्जामिनर खुश हो जाएंगे। लेकिन अगर आप वन से तीन पेज तक में कट क्रॉस कर देते हो तो एग्जामिनर को अच्छा नहीं लगेंगे देखने में, आपसे गुस्सा हो जाएंगे, नाराज हो जाएंगे और आपका नंबर कट कर लेंगे। तो आपको ध्यान रखना है कि अगर आपका हैंडराइटिंग खराब ही क्यों ना हुए, लेकिन आपको साफ साफ लिखना है, बिल्कुल साफ सुथरा लिखना है कुछ इस तरीके से। तो आपको जो क्वेश्चन का आंसर अच्छे से आता है, और हाँ, आपको जो क्वेश्चन का आंसर अच्छे से आता है Copy के पहला पेज में उसी को लिखें। कोशिश करें सही सही उत्तर लिखने की, बिल्कुल साफ साफ लिखने की, because first impression is the last impression. By chance कोई शब्द गलती हो जाए तो अगर भीड़ में गलती हुए हैं, आई मीन ज्यादा शब्दों के बीच में गलती हुए हैं, तो उसको कुछ नहीं करना है, कट क्रॉस कुछ नहीं करना है, because examiner उतना ध्यान से Copy check नहीं करते हैं। अगर शुरुआत या लास्ट में गलती हुए हैं तो आपको सिर्फ इस तरह से कट करना है, ना कि ज्यादा ओवर राइटिंग करना। I repeat, अगर शुरुआत या लास्ट में गलती हुए हैं तो आपको सिर्फ इस तरह से कट करना है, आपको ज्यादा ओवर राइटिंग नहीं करना है। नंबर टू, सपोज आपको क्वेश्चन का आंसर कुछ भी नहीं आता तो आप इस सिचुएशन में उस क्वेश्चन को छोड़े नहीं, because छोड़ने के बाद आपको एक भी नंबर नहीं मिलेंगे, क्योंकि एग्जामिनर खुद कहता है कि बच्चे की Copy में कुछ ना कुछ लिखा होना चाहिए, खाली पेज सफेद पेज पे हम नंबर नहीं देंगे। तो आपको उसी क्वेश्चन से रिलेट I mean मिलता जुलता गलती सलती लिख देना है। ध्यान से सुनिए मेरे बात को, अगर मिलता जुलता भी आपको याद नहीं है आई मीन उस क्वेश्चन से रिलेट क्या लिखें ना लिखें आपको कुछ समझ नहीं आ रहे हैं, तो इस सिचुएशन में आप किसी दूसरे क्वेश्चन का आंसर लिख सकते हो, बिकॉज एग्जामिनर खुद कहता है कि बच्चे की कॉपी में कुछ ना कुछ लिखा होना चाहिए, खाली पेज नहीं होनी चाहिए। ध्यान रहे ये काम आपको कॉपी के शुरुआत वन से पाँच पेज में बिल्कुल भी नहीं। नंबर टेन, अगर आप लोग कॉपी में कुछ फालतू शब्द लिख लेते हैं, जैसे गाना, साड़ी, लव स्टोरी, लाइक टीचर जी को आप कसम दे देते हैं कि आप मुझे पास नहीं करोगे तो मैं सुसाइड कर लूँगा, सर मैं गरीब घर से हूँ, आप मुझे पास कर दीजिए। अगर ये सब लिखते हो कॉपी में तो भाई एक भी नंबर नहीं देंगे आपको। जी हाँ, आपको एक भी नंबर नहीं देंगे, कान खोल के सुन लो, सीधे फेल कर देंगे ऐसे स्टूडेंट। ये सब फालतू चीज़ें लिखने से अच्छा है आप उसी क्वेश्चन से मिलता जुलता आई मीन रिलेट लिख दीजिए। अगर वो भी नहीं आता है तो आप किसी दूसरे क्वेश्चन का आंसर वहाँ पे लिख सकते हैं, ना कि फालतू शब्द लिखें। फालतू शब्द मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। और हाँ, कॉपी में पैसे मिले ये तो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। ये ऐसे स्टूडेंट को मैं सीधे जेल भेज दूंगा लहसुन छीलने के लिए, क्योंकि कॉपी चेक सीसीटीवी कैमरे के पास होता है। अगर मैं पैसे पॉकेट में रखा तो मैं भी फंस जाऊंगा।